अलो गुड मॉर्णिंग देखें आपको आज आपका पेपर है 17 दिसंबर को आरो एरो का तो उसी के लिए मैं आरो एरो के आपके यह कोश्चन्स लेके आया हूं जो 2007 में पेपर हुआ आरो एरो का उसमें तो कोई reasoning math का question नहीं आया फिर 12 में हुआ तो उसमें reasoning math आई वो कम थी फिर 16 में हुआ उसमें ज़्यादा आई और अब जो 2023 में होने जा रहा है इसमें इन्होंने बोला 50 question देंगे ठीक है तो अब हम इन सवालों को कर रहे हैं इसी इसे संबंदित जो question है आप उन्हें देख लीजेगा आपको lab होगा मैंने आपको पहले EO के paper में भी कहा था कि आप ये questions देखिए आपको lab होगा तो EO में देखिए पूरा 10 number का question ऐसे फसे वोई थे बिल्कुल line by line तो चलिए अब हम solve कर रहे हैं पहले हम करेंगे 2012 कपी पर फिर हम करेंगे 2016 कपी पर ठीक है चलिए आजए ये उत्राकंट RO ARO देखिए पहला question है एक संख्या में दो अंख है जिनका योग 11 है यदि इस संख्या में 27 जोड़ा जाए तो अंख अपना इस्थान बदल लेते हैं ठीक है वे संख्या किया है देखिए मैं आपको न A 있는 के तरीका बता ऐक करने है पहले यह एक संख्या staying …्यानी एक दो अंकों की एक संख्या है तो हमेशा mathematician यह कहते हैं कि जब भी आप दो अंकों की एक संख्या माने तो वो यह माने 10X पलस Y यह है मेरी दो अंकों की संख्या, ठीक है? किया रहा इसके दो अंक है अब देखे इसके जो अंक बोलेगा ना वो ये मानेंगे इसके जो अंक है वो है X प्लस Y इनका टोटल दे रखा 11 ये दिया हुआ है मैंने दो अंकों की एक संख्या माल ली ये क्योंकि आखिर में पूछा संख्या बतानी है तो मैं x का और y का value नहां रखूंगा संख्या निकल जाएगी तो दो अंकों की संख्या ये है इसके अंक ये है x प्लस y उनका योग 11 है यदि इस संख्या में 27 जोड़ा जाएगा तो अंक अपना इस्थान बदलेते हैं तो इसे कहता solve करता हूँ solve करते हैं देखिए ये y इदर जाके घटा दीजिए ये x इदर जाए घटा दीजिए तो क्या आएगा 10x में से 1x गए तो 9x आएगा पलस 27 तो रह गए रहेगा और ये हो जाएगा 9y ठीक है ये इदर ले जाके घटा दीजिए 9y-9x is equal to 27 तो y-x is equal to 3 एक समीकरण मेरी ये आगई और एक मेरी ये दे रखी थी ठीक है तो देखे x पलस y 11 है और y-x क्या है मेरा 3 है समीकरण ये इसे मैंने a लिख दिया और समीकरण b लिख दिया मैंने इसे मैं दोनों को जोड़ूं तो x और y के मान निकाल लेता हूँ इन दोनों से तो a पलस b कर रहा हूँ पहले में x पलस y पलस y-x बराबर 11 और 3 14 ठीक बात है x से x कट गया तो 2y बराबर आगया 14 y बराबर आगया 7 अब मैं y की value यहां रख दूँ b में तो y की value में इस में रखता हूँ तो 7-x बराबर 3 तो x बराबर आगया 4 तो x बराबर मेरा आया यह 3 दर जाए घड़ी है और यह x इदर आगया 4 x बराबर 4 यह थी 2 उंकों की संक्या 2 उंकों की संक्या क्या थी मेरी 10 x पलस y x का मान रखो 4 10 गुना 4 और y का मान कितना आया था 7 तो मैंने रख दिया 7 तो मेरी संक्याई 40 x 7 is equal to 47 यह मेरा आंसर आगया देखे यह रहा 47 तो इसी तरीके से questions को करते हैं एक question आजाता है ऐसा next question में कह रहा है दो वर्षों में किसी धन पर अब इस सवाल की बात करू ना तो देखे कहरा दो वर्षों में 5% व्याज की धर से साधारन व्याज और चक्रवती व्याज यानि compound interest का अंतर 6 रुपे हैं तो राशी बताने हैं अब देखे मैं आपको बताता हूँ यह सवाल ना दो तरीके से आता है अगर वो कहें दो वर्षों के लिए तो एक में shortcut trick है यह देख लिजिए आप वही shortcut trick तीन वर्षों के लिए इससे ज़्यादा कभी नहीं आता इसमें दो वर्षों के लिए होता है अंतर दे रखा होगा दोनों का अंतर अंतर का मतलब है यह simple interest minus compound interest का अंतर तो यह तो जूकातु रहेगा अंतर बरावर मूलधन इंटु आर अपॉन सो का हो लिश्कार यह तो रहे गई रहेगा साथ में तीन साल के लिए आर अपॉन सो फलस्थरी कर देंगे तो आपका काम हो जाएगा तो यह फर्मूला याद रखे का एक सवल जूकातु आ जाता है अब आप ध्यान दीजिए मैं क्या कह रहा हूं इसने दिया है अंतर छे रुपे एक बात है कह रहा है मूलधन बताना है राशी बतानी है इंटु दर है पांच अपॉन सो का पोल स्वैड दो वर्ष का ही तो है तो यहां से निकल जाएगी राशी यह बीस हो गया एक बटे बीस कवर क्या हो जाएगा चार सो मूलधन इंटु वन अपोन चार सो मूलधन कितना निकल जाएगा मूलधन निकल जाएगा चार सो गून अच्छे यानि 24 रुपे यह आपका आंसर आजाएगा ठीक है तो यह फॉर्मूले को याद रखेगा सीधा पूट करिएगा वैलू करन्ग मिलते हैं तथा गलत उत्तर के लिए एकंग कटता है यानि सही के लिए पलस चार गलत के लिए माइनस एक चातर ने 75 प्रशन हल किये टोटल 75 प्रशन हल किये अर्ण था एक बात है उसे 125 प्रशन क संक्टी उने कितने मिले 125 प्रव तो कितने सही है मैंने कहा उसने एक्स सही किये गलत कितने होओं के विच स्थर मेंस principalmente 75 माइनस एक्स जो है उसके गलत होंगे सही के लिए उसे मिलते हैं 4 अंक तो टोटल 4x अंक मिले सही के लिए गलत के लिए उसको मिलता 1 अंक तो गुणा 1 और ये कट गए उससे 75 माइनस x ये उसके टोटल अंक वेसे कट गए और सही के गलत के कट गए उससे कितने पराप्त वे 125 मिले है तो उसे बताना सही उत्तर कितने दिये यानि x की वल्यू बताने है तो solve कर लिए 4x minus 75 यह minus की गुणा अंदर होगी तो यह plus x is equal to 125 75 और 125 जुड़ जाएंगे तो यह हो जाएंगे 200 4x और 1x हो जाएंगे 5x 5x वराबर 200 तो x वराबर आजाएगा 40 तो 40 उसने सही उत्तर दिये टोटल 75 थे तो चालिस में से चालिस जाएंगे तो 35 गलत दिये यह 35 हो जाएंगे और सही हो जाएंगे 40 ठीक है चलिए next चल रहा हूं मैं अब देखिए मैं अपने घर से तीन किलोमेटर प्रती घंटा की गती से चलता हूं तो अपने ओफिस 40 मिनट देर से पहुंचता हूं बहुत अच्छा कोशन ना आयोग को बड़ा पसंद है यह वाला कोशन ना देखिए मैंने कहा आयोग को बड़ा पसंद है और यह सवाल में आपको दो तरीके से करूंग प्रती घंटा की चाल से चलता हूं तो 40 मिनट देर से पहुंचता हूं अब मेरी चाल अगर 4 किलोमेटर प्रती घंटा हो जाती है तो मैं तो मैं 30 मिनट जल्दी पहुंचता हूं तो मेरे घर से ऑफिस की दूर यह बतानी है ठीक बात है अब देखिए अगर जो मैं मालनू इसे कि यह जो 3 किलोमेटर है यह हो गया ए ठीक है और मैं देर से पोस्ता हूं यह हो गया टीवन और यह हो गया बी और यह टाइम हो गया है और मुझे बताना है दूरी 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 एकस बराबर तो इसका फर्मूला होता है ए घूना बी अपॉन बी माइनस ए गूणा एफन पलस टीटू अपॉन चूप यह दोनु मिनट में घंटे मना लेते है को गंटे मना लिए इक बात है देखिए अब एक या है पहले च चा लोगी मेरी चार, और दोनों के चा लोगा अंतर गया, चार माइनस तीन गुना, पहले चालिस मिनट देर से पहुच्चा था, फिर थीस मिनट जल्दी पहुंचने लगा, बटे, साथ, तो चारती है 12, 12 बटे एक गुणा, 40 उरती है 70 बटे, यह इस से कड़िया, यह इस से कड़िया, 6 दुनी 12 और 7 दुनी 14, 14 किलोमेटर दूरी आगी एक तो तरीका यह है, दूरी आगी, घर से ऑफिस की दूरी 14 किलोमेटर आगी, यह अंसर लग जया, ठीक है, यह तो होगी आगी शॉटकर त्रीक ध्यान लग सकते हैं, मैंने यह बटे साथ इसलिए किया है, क्योंकि चाल तो दे रखी थी किलोमेटर पती घंटा में, यह भी, और यह समय दे रखा था मिनिट, तो मिनिट को मैंने क्या बना दिया है, एक तरीका तो यह है, अगर आप चाते हैं, और चाल मेरी जैड है, तो मेरा अगर में घर और ओफिस के दूरी एकस है, मैं जैड स्पीट से चलता हूँ, तो मैं टी समय पर पहुंचता हूँ, यह मेरा पहुंचने का सही समय है, अब वो क्या कह रहा है, कह रहा है, वो दूरी तो घर और ओफिस के वीच में एकस है, वो एक समीकरम अब उसने क्या करा इस पीट को चार किरोमिटर पता घंटा कर दिया धूरी तो वही है अब वह जल्दी पहुंच गया पहुंचने के समय से कितनी देर पहले पहुंच गया तीस मिनट पहले पहुंच गया यह देखिए तो इसे सॉल्व कर लिजे इसे इधर लिजाए तो पहले वाले से क्या आ जाएगा ती बरावर आ जाएगा एकस बटे तीन माइनस ये दो दुनी चार दो ती अच्छे दो बटे तीन मेरी एक समीकरम ए ये आ गई इसी तरह यहां से करूं एख बटा दो तो यहां से ती दोनों को बराबर रखूँगा, x का माल निकल जाएगा, x by 3 minus 2 by 3, बराबर x by 4 minus 1 by 2, यह इदर आ गया, यह इदर चला गया, तो x by 3 minus x by 4 is equal to 2 by 3 minus 1 by 2, 6 एक एलसेम ले लिया, 3 दूनी 6, 4, 2, 3, 6, यानि एक बटा 6, और यहां पर भी ऐलसेम क्या आ गया, 12 एलसेम आ गया, 3, 4, 12, 4, 3, 12, तो solve करेंगे तो यह आ गया, यहां से x बटे 12 बराबर, एक बटा, क्या गलती होगी, एक बटा, यहां पर कुछ गड़बर होगी, यह मेरे साथ ना, शायद calculation में मेरे से कुछ गड़बर होगी, मैं चेक कर देता हूँ, अब देखिए आप, एक में में तून ज क्या गलती होगी, मैंने देखता हूँ, यहां पर गड़बर होगी, यह देखिए, यह देखिए, यह एक बटा, दो हुआ, तो यहां से t बराबर आएगा, x बटे 4, यह तो माइनस के हैं, यह तो इदर आके, पलस के होगी, पलस के 1 बाइ 2, यह आएगी, बी, मैंने यहां इहां पर माइनस के, इधर से लियाकर, इधर भी माइनस के कर दीजी, तो ए बराबर बी कर diजी, तो x बाइ 3, मैंनस टू बाइ 3, बराबर x बाइ 4, पलस 1 बाइ 2, तू, यह दर आके ख़ट गें, यह दर आके जुड जाएंगे, तो x बाइ 3, मैंनस x बाइ 4, बराबर 1 2 पलस 2 भाई 3 इधर LCM आजाएगा 12, 3 चुक्ते 12, 4 ती 12 तो X बचेगा और इधर LCM आजाएगा 6, 2 ती 6 पलस 3, 2 नी 6 तो पला जाएगा 4, तो यह आजाएगा 7 बटे 6 बराबर X बटे 12, 3 दुनी 12 और 2 की इधर गुना हो जाएगी तो यह आजाएगा X बराबर 14, टीक है, यह तो आप इस तरह भी कर सकते हैं इस तरह भी कर सकते हैं एक सर्वे से पता चला कि 65% लोग दूर दर्शन पर समचार सुनते हैं ठीक बात है और यह दूर दर्शन या टीवी देखने वाले हैं और यह अख़बार करने जोड़े आपको इस तरह का सवाल मिले ना और पच्छिस परसेंट क्या देखते हैं दोनों तो सबसे पहले बीच वाला लिखो जो दोनों है 25 दोनों है ठीक है अब देखिए दूर दशर कितने यह आई गए तो बचे कितने 15 यह आ गए तो जो यह आया ना वो लोग कि जो दूरदर्शन टीवी कुछ ना कुछ देखते जरूर है तो कितने आ गए 40 कितने 65 75 80 80 कोई अखवार पढ़ रहा है कोई दूरदर्शन देख रहा है कोई दोनों देख रहे हैं टोटल है 100% 100% कुछ ना कुछ देख रहे हैं तो कितने हैं जो नहीं देख रहे हैं कुछ भी 20% है तो यह पूछ रहा है ऐसे कितने लोग हैं जो नहीं तो दूरगर्शन देखते हैं और नहीं अखवार पढ़ते हैं तो 20% आजाएगा मेरा या आंसर ठीक है चलिए next उसके बात कह रहा है इसमें विलुक्त संख्या बताईए देखे इस का वर्ग करेंगे 4 का वर्ग 16 और 2 का वर्ग 4 इन दोनों का टोटल करेंगे तो 20 आजाएगा नो का वर्ग 81 तीन का वर्ग 9 81 कितने हो जाएंगे 90 इसी तरह साथ का वर्ग उनिंचास और एक का वर्ग एक दोनों का टोटल करेंगे तो पचास आजाएगा ठीक है इस तरह का कुर्शन पी आयोग डालता है चलिए किसी फरम में 520 खर 11 जबितन 4書 i said चार्मचारियों का पूरी कमपनी का जिसमें इस्तरी करमचारी चारी दोन learned average 500 हौषर संखया बताईए क्या होता है मैंने का in मैंने मान लिया पूरुष कार्मचारी x कि एक्स मां गीला करमचारी कि ऱ्याह हैं और आं कि tapfoot खिक बात है अब X करम्चारियों का X का X करम्चारी का ओसत वेतन कितना है पूसत वेतन है 520 X पूरुष करमचारियों तो पूरुष करमचारी का टोटल कितना हो जाएगा कुल हो जाएगा 520 गुना एक्स यानि 520 एक्स इसी तरह महिला करमचारी का देखी महिला करमचारी वाई हैं और इनका ओसर पर 420 तो महिला करमचारी का कुल कितना हो जाएगा पुल हो जाएगा 420 वाई ठिक बात है और टोटल करमचारी कितने हैं कुल करमचारी हैं एक्स पलस वाई । कुल करमचारी का ओसर्द कितना है का कुल बराबर पुरी फेक्टरी का कुल लिख सकता हूँ मैं बिल्कुल लिख सकता हूँ फ़िक उर्य का कुल केतना है पानतो बीस एकस महिला का कुल केतना है 420 कुरी फेक्टरी का खूल कितना है 500x plus y तो गुना कर लीजिए 520x plus 420y is equal to 500x plus 500y किदर आके घटिया 520 में से 500x गए तो 20x 420 520 में से गए तो 80y तो x बटे y कितना आ जाएगा 80 बटे 20 तो 80 अनुपात 20 आ गया चाहे 4 अनुपात 1 भी कह सकता था चाहे 80 अनुपात 20 भी कहे तो देखिया उसने किसका अनुपात पूछा यह पूछा है ठीक है यह आ गया नेक्स्ट कोश्चन के चलगा हूँ यह तो अ冷व अ देखिकि कह रहा है इनमें से कोन अलग है अरुंद्धिराय शोबना नारायन सोनलमां सिंग और यह शोबना नारायन जो है यह शैए परियावन से हैं बागी तीनों की तीनों कलाकार हैं या कोई अन्वार्मेंट से हैं लिखेंगे, देखे, O, P, ठीक बात है, इसी तरह से N, O, इसी तरह से R, S, P, S, T, देखे, एक बढ़रा है, घटरा है, इस तरह से कर रखा है, ठीक बात है, लास्ट वाला Q, R, तो इसी तरह से लास्ट वाला T होगा, तो इसका S होगा, यह F है, इससे पहले वाला क्या होगा, E आया हुआ है, तो H से पहले वाला क्या होगा, G होगा, तो देख लिखेंगे जिसके लास्ट में G, S आरे हैं, वो लग जाएगा, यह लग जाएगा, इसारे चेकर लीजेगा, कुछ निए common sense क विए ह्ट कोन आगे है भारती या ऑपकी भारती है और किसे डिप्विया से आथ स्थान आके चाथ यह आथ हमां इस सकी। जो 42 कि कख्षा में 26 वह स्थान पर है अगर जो इदर से गिलं हैं तो इधर से 42 की कख्षा में 26 मा इस्थान हो गया ठीक बात है भालbayर जथान संपर है तो नीचे से भारती का इस्थान अब देखें नीचे से इसका मतलब इधर से कहा रहा है total 42 को है अब total बेयालिस है इधर से गिनूँगा तो भारती का स्थान आएगा सत्रमा जो की option में नहीं है एक बात है अब अगर जो मैं इधर से गिनूँ दिविया का गिनूँ इधर से तो 26 के बाद 27, 28, 29, 31, 32, 33, 34 का मतलब 42 है तो 8 दिविया से पहले होंगे और दिविया का स्थान नूवा होगा इधर से अब उसने पूछा क्या है नीचे से भारती का स्थान पूछा तो इसका मतलब question में गड़बढ है अब हम चेक करते हैं अब हम इससे लिखते हैं भारती दिविया से 8 इस्थान आगे य अब यह जो आप मानिए दिविया के लिए जो यानि दिविया के बात हो दिविया 42 की कख्षा में 26 इस्थान पर है ठीक बात है इधर से लगाया मैंने 26 वा तो इधर से भारती का स्थान बता दो चब्श यह होगे 27 28 29 31 32 33 और 34 और बचे इधर कितने 42 में से आठ आठ यह हो गए और इधर से भारती का स्थान हो जाएगा नौ वह यह पूछ रहा है यह जो को दिविया समझेगा तो अंसर लगाएगा देखिए इस तरह आयो कोशन डालके आपको पजल कर देगा और परिशान कर देता है तो यहां पर जो का मतलब दिविया लगाया जाए इनके पांस सठके हैं एक दो पने यात्रा कितने तरीके से पूरी कर सकता है यह आगरा से दिल्ली एक सठक से जाए और किसी अन् Самग सठक से लो रोटे इसका क्योंbayरा से दिल्ली आ ग्लि जा रहूं घनर है तो मेरे पास जाने के लिए कितनी सड़़िये पऊंसर यहां बूब गाइन अगर ऐसे कहता रहे कि तर इया उस से वापिस भी आ सकता है तो मिरे पास जाने के तरीके भी 5 होते हैं और रहा कि आनसर दित किया है कि अन्य सडक से लोटेगा जिस सडक से गया उससे नहीं तो जाने के तरीके पांच है और आने के तरीके चार है पांच चोके 20 हो जाएगा ठीक है चलिए कि एक परिक्षा में 212 अंक मिले जो पास होने से 32 जादा है जिसका मतलब पास होने के लिए कितने अंक जरूरी चीदी सी बात है नमबर एक बार सोनल को 75% अंक मिले सोनल के मालिया अंक एकस है और टोटल मैंने कहा कुल अंक एकस है सोनल को कुल अंक के 75% अंक मिले जो पास होने से सतर अंक जादा है पास होने के लिए चाहिए असी और वो पास होने से सतर जादा है तो कितने सतर यह नहीं डेड़ सो मिले हैं सोनल तो कह रहा है एकस का माल बताईए परिक्षा का नियूंतम अंक बताना है पहले तो कुल निकाल लूँ मैं कुल निकाल लेता ह एक्स गुना तीन बटे चार बरावर डेड़ सो यह कड़िया 50 आ गया तो एक्स बरावर आ गया कितना 200 कुल अंक है 200 पास होने के लिए चाहिए 80 तो 200 का कितने परतिशत 80 है यह तो निकालना है वो कूछरा पास होने के लिए निनतमंग कितने चाहिए तो एक्स बराबर कितना आगए एक्स बराबर आप देखिए काट दीजिए तो चालिस परसेंट आ गया को कि टो करत कर दो कि नुद्ए पेंटी यह दुकॉए यह वाइसे जब 305 गुंहें जब उसका मूँआ यह भाइन हुए और उसका मूँ यह जाना है यह छुआ अधार है कि घडी की दिशा में 180 180 180 भूमने को मतलब है just opposite हो जाना तो उसका मुह अभीदर हो जाएगा ये इधर से भूमने गा 180 तो अब उसका मुह की इस दिशा में अब उसका मुह ये दक्षिन है ये पहस्ची में तो दक्षिन पहस्ची में है इस कमां ठीक है चलिन नेक्स्ट कह रहा है अगली संख्या क्या आएगी देखे इन दोनों को जोड़ा 11 इन दोनों को जोड़ा 29 इन दोनों को जोड़ा 47 तो 47 और 39 कितने होगे कालिस और बीस साथ 76 होंगे तो 76 जाएगा ठीक है चलिए नेक्स कोश्चन पर चल रहा हूं किया आप 1200 वैक्तियों के एक सभूंग में सिपाही और कप्तान हैं प्रतेक 15 सिपाही ओपर एक कप्तान है यानि टोली बना रहे हैं पंदरा सो तो सिपाही हैं और उसके उपर एक कप्तान है यानि एक बैच में 16 लोग हैं तो ऐसे 1200 लोगों में कितने बैच बन जाएंगे पिछतर गुरूप बनेंगे फितर समूब और हर गुरूप में एक कोन है एक कप्तान है तो यह लिखावा ऐसे एक कंदरा के उपर तो आप देख सकते हैं तो कितने कप्तान होगे टोटल पिछतर कप्तान होगा यह लिखावा नेक्स्ट कहरा किसी संक्या के तीन बटे चार और चार बटे साथ के बीच अंतर सू है तो संक्या बता दो तो 2028 आजैगा इधर चार सत्य 28 ताट चोके 28 तो 5 बटाबर 28-5000 आजाएगी संक्या ठीक है यह आगे संक्या नेक्स्ट कह रहा है नो प्लस नो गुना तीन प्लस चाहर आठ इस इगल तो यह उपरेशन हो रहा है इनके बीच में क्या रिलेशन है यह आपको बताना 24 कैसे आया है यह कैसे आया है धिक बात है तो आजगे 98 72 72 दिवाइड बाइड फ्री बीच वाले से डिवाइड किया तो चोबीस आ गया दस सत्य सत्र कोने वालों को गुनाके डिवाइड बाइड दुटो थे था ठीक है अश्वीत यह इस्थीए दो सो चालिस को चालीस से डिवाइड करेदगा तो छे आ तो बारवतिया 36, 36 को चार से डिवाइट करेंगे तो नो आ जाए गांसा, ठीक है, नेक्स देखते हैं, एक घड़ी में 3 बज कर 25 मिनिट में घंटे और मिनिट की सुई के बीच में कौन क्या होगा, देखिए, आप अराम से देखिए, यह ऐसे है, 3 घंटे और 25 मिनिट है, या सवाल एक जरू डालेगा, आयोगा, तो आप क्या करिए, जो 3 बज करें गंटे की सुई, इसमें आप पहले 30 से गुना कर दीजिए, तो कितना आ जाएगा 90 डिग्री, फिर जितने मिनिट है ने 25, इसका आधा कितना होगा, साढ़े बारा इसमें जोड़ दीए, तो कितना आ जैगा, डेड़ सो डिग्री, अब जो ज्यादा है उसमें से कम घाटा दीजिए, तो डेड़ सो डिग्री में से 102.5 डिग्री घा दीजिए, तो दस में से 5 गए 5, तो 9 में से 2 गए 7, ठीक है, तो आप देख सकते हैं, ये बचे आपके 47.5 ठीक है, साढ़े 47 डिग्री बचा साड़े संतालिस दिगरी यह रहा आपका ठीक है नेक्स देखते हैं किया इसमें ट्रेंगल गिनकर बताईए अब देखिए कुछ कोश्चन फीक्स हैं जो आए हुए हैं तो आप कैसे करें देखिए मैं करके दिखा रहा हूं आपको एक इसका नंबर लिख लेता हूं A B C ठीक लोगा ना उसका पहला वर्ड पहले दिखूंगा देखो जैसे यह बड़ा लिया मैंने बड़े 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 वारे ट्रेंगिल को मैं ए पहले लिख रहा हूं A B C ठीक बात है अब मैं इसके ले रहा हूं A G C दूसरा टेंगल मेरा बनगया A G C तीसरा टेंगल मेरा मेरा जी-ई-सी जी-ई-सी यह वाला ठीक बात है यह हो गया यह हो गया ठीक है उसके बाद एक तो बड़ा लिख दिया मैंने यह बड़ा हो गया ठीक है एक यह हो गया एक यह हो गया एक यह हो गया जी-ई-सी यह लिख दिया और एक यह वाला हो गया ए-ई-सी इधर तो यही बन र मैं एक पकड़ के लिख रहा हूं जी तिपी भी फिर में फिर यहीं में हो झायगा GFE GFE हो जाए है ठीक है उसके बाद आप देखिए एक मेरा हो जाएगा यह वाला BGC BGC ठीक होगे बाद उसके बाद कितने होगे 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 हो गए उसके बाद आप देखिए और कौन सा हो सकता है यह हो गया मेरा FGE GFE हुआ था यह वाला GFE यह एक ही बात है यह वाला हो गया हाँ हो गया अब यह वाला देखिए अब यह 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 तो यह हो जाएगा D A E एक बात है फिर यह वाला हो गया D B E D E B यह हो चुका है यह भी हो चुका है यह भी हो चुका है यह वाला हो गया D B F D B F यह रहे गया D B F या B D F तो भी यह यह वाला ठीक है और यह वाला D F E D F E इस तरह से गिने जाएंगे एक दो तीन चार पाँच छे साथ आठ नो दस ग्यारा बारा बारा तो यह हो गया देखे बारा तो मैंने गिन दिया और आप मेरे हिसाब से तो और कोई रह नहीं गया यह भी हो गया यह हो गया यह वाला B G C B G C यह हो गया है यह वाला भी हो गया है यह वाला भी हो गया है यह वाला भी हो गया है थिऱгорने नेटश appears निए इन में से अगली आकरति कोन से छेँए ये पूरा गोला था और यह ऐसे प्रोस था अब क्या हुआ जोह भार का गोला था वही बीच में आ गए अब यह देखे भात स्क्वायर और बीच में ये है तो आप हमारी आकरती क्या बनेगी बीच में भी स्क्वायर आना चाहिए और इस तरह से मिलना चाहिए तो इस तरह से यह वाली में जाएगी ठीक है नेक्स चलता हूँ कह रहा है छोटी से छोटी संक्या छोटी से छोटी संक्या मतलब LCM निकालना है जिसे इन से भाग दें और भाग देने के बाद अगर हम LCM निकालेंगे ने इन तीनों का तो वो पूरी कड़ जाएगी LCM क्या होता है LCM यह होगा कि वो 12, 16, 18 से पूरी तरह कड़ जाएगी ठीक है और LCM निकालेंगे मैं 5 जोट दूँगा तो क्या होगा वो संक्या आजाएगा आंसर आजाएगा जो इन से भाग देने पर 5, 6 बचे तो यही करना है प्रती कवस्ता में 5, 6 बचे तो 12, 16, 18 का मैं LCM ले लेता हूँ 2, 6, 12, 2, 8, 16, 2, 9, 18, 2, 3, 6, 2, 4, 8, 9 फिर 2, 3, 2, 9 फिर 2, 3, 1, 9 फिर 3, 1, 1, 3, फिर 3 तो 3 से 1, 1, 1 हो जागा 3, 3, 9, 2, 8, 2, 36, 2, 72, 2, 144 144 में राया LCM जब भी पूरा कटना पूरा कटने की बात होती तो 144 अंसर होता जब भी 5, 6 बचाना हो तो LCM में 5 जोड देंगे तो क्या होगा 109 चास आजाएगा मेरा आंसर ठीक है आप देख सकते हैं आप इसको वैसे भी कर सकते हैं कोई भी संक्या देख लेगे 12 से डिवाइट करिए इसे तो 5 बचेगा 12 से करिए तो 5 बचेगा 18 से करे तो 5 बचेगा आप चेक भी कर सकते हैं तो इन में नहीं बचने का इस तरह भी कर सकते हैं और यो समझी ना आए कुछ पेपर में नेक्स्ट ओषचन गैरा तो में रहे तो नसी प्लमबाय कर सकते हैं मस BLACK slash में कीलोमeटर 5 से गुणा कर दीए कि भासों डिश्टिश्ट उबंश टो क्या आगए च्छतेष्टिस फीन्य गंटा आ गया यह आगए मेरा मेरा घंड कर देह कि देखे ऐसली तरहे कि 3 स्थितिया दर्शा ही निये बताये चार इन तो प्रण के विप्रीट क्या हो अब ध्यान दिजिए मैं आपको 2 से बीनिकाल के 23 सबसे बता पहले 2 पकड़ लिए या मेरे साथ इन दो पासों में क्या को जाने की दर विटो है इधर भी चार है इमिने दर भी common है ठीक है जी क्या common है एक बिल्कु ठीक बात है तो बचे क्या चार और दो बचे और पांच और छे बचे देखे इस पासे में दो इस side पे है ठीक है अब मेरे पास बचे क्या चार और दो बचे इसमें और इसमें मेरा पांच और छे तो बचे एक कोंड है तो मैं क्या करूंगा चार देखे दो इस side पर है और दो के same side पर इस तरफ का है 6 है तो 2 के opposite 6 नहीं होगा तो बचा गया फिर 2 के लिए 5 बचा तो 4 के लिए बचा 6 बचा तो मेरा answer की आगया उसतरे से भी आप निकाल सकते हैं सिलिगा क्या पोछा क्या हो चार की विप्रित क्या होगा घृशा टीर क्या है पहले पासे में यहांपर जो बात क्लोटवाईस क्या क्या आएगा पहले याद रखेगा इस तरह से भी कर सकते हैं आप क्लोक वाइस घुमा करके भी कर सकते हैं जैसे मैंने बताया वैसे भी कर सकते हैं आपना अंसर आजाएगा नेक्स कोश्चन पर चलता हूँ दो गाएं और तीन घुडों का दाम चार हिजार रुपे रहा है दो काओ पलस्तीन होर्स का रेट जो है कितना चार हिजार रुपे हैं नंबर एक का तीन काओ और दो होर्स का जो है वो 3500 रुपा है भूटकर सिल्बंट तो एक गाएं का दाम बताओन अब इन दोनों समीक्रण को स्वश्व करना है मुझे गाएं का बताना है तो होस काड़ू यहां पर 3 यहां पर 2 हैं इसे मैं 6 होस बना दूं तो पूरी Sumyakran को तीन दो से गुणा कर दूं और यहां पर भी M ä intelligent 6 horse बनाने के लिए इस पूरी समेगन को 3 से गुना करूंगा, तो यह हो जाएगा 4 cow पलस 6 horse बराबर 8000 कि इसे में गुना कर रहा हूं 2 से और इसे में गुना कर रहा हूं 3 से, इसे 3 से करूंगा तो 9 cow 6 horse बराबर 3 से 35 एकसो पांच ही आ जाए यह दस हेर 500, इसको solve कर लीजिए, तो इसे उन घाता दूं है तो यह तो यह वाल जाएंगे नो को पर चलता हूं कि यदि दो संख्याओं का गुणनफल 320 है एक्स गुणा य बराबर कितना है 320 कि एड़ा उनका अनुपात एक्स अपोन वाई बराबर है एक बटे 5 तो तब संख्याओं का योग क्या होगा तो यहां से इन दोन गुणा करेंगे तो क्या आएगा एक्स पांच प्रहाबर क्या आजाएगा य वाई कउम अनुप यहां से दोन गुणा फांच अंस बराबर 320 है तो क्या आगे पांच एक्स यूपार बिऑर टेन सु-बिस इसे कातीए पांच चिंग 30, पांच चोके 20, एकस उसकाइब बराबर 64, तो एकस बराबर तो आगया 8, एकस के वेल्यू यहां रख दू 8, तो वाई का वेल्यू निकल जाएगी, वाई बराबर 320 बटे 8 यानि 40, तो वाई आई 40, एकस आया 8, तो दोनों का टोटल कितना हो जाएगा, 48 हो ज एकस एक कारे को बारा दिन में पूरा करता है, ठीक बात है, जब एकस इस कारे को तीन दिन कर चुका है, अब ध्यान दीजिए, एकस का एक दिन का काम कितना होगा, जब पूरे कारे को बारा दिन में कर रहा तो एक बटे बारा काम, ऐसे करते हैं इने, तो एकस ने तीन दिन काम किया तो X का 3 दिन का काम कितना आएगा 3 बटे 12 यानि एक बटे 4 एक बटे 4 काम समाप्त हो चुगा इस समय तो अब बचा कितना काम है 6 काम बचा है तो टोल काम एक होता है तो 1-1 by 4 is equal to 3 बटे 4 काम 6 बचा है अब देखते हैं आगे सवाल क्या कह रहा है कह रहा है य उसके स साथ लग लिया और दोनों ने काम को थीन दिन में पूरा कर लिया थीक बात है मैं माल झांड कर ल்ग् livestream कह लग गया और दोनों ने थीन दिन में काम कर लिया इसका मतलब क्या है तीन दिन का X का काम पलस तीन दिन का Y का काम और दूनों ने मिल exemplu कर बचा हुआ काम निप्ठा दिये बटे कितना काम बचाता तीन बटे 4 काम पूरा कर दिया ये है हमारा QuesION ये दे रहा उसने तो X कितना है X काम करता है 12 दिन में तो 3 दिन का 3 बटे 12 आरहा पलस्तीं बटे य का मुझे निकालना देखे उसने वही पूछ यह अकेला कितने करेगा मनें का भाय दिन में करता है वो भरावर तीन बटे solve करिए यह दर जाके घटिया 3 बटे y बरावर 3 बटे 4 माइनस 3 बटे 12 12 एलसियम तारती यह 12 बरावर 6 बटे 12 यानि 1 बटे 2 तो 3 बटे y बरावर 1 बटे 2 यह दर चला गया तो y बरावर क्या आगे 6 दिन तो y उस काम को अकेला 6 दिन में कर सकता है x उस काम को 12 दिन में करता है तो y उसे 6 दिन में कर सकता है यही पूछा हुआ उसे y अकेला उस काम को कितने दिन में पूरा करेगा आप देख सकते हैं इसी तरीके से करते हैं उसने दे रखा था, X किसी काम को 12 दिन में करता है, तो X का एक दिन का काम, एक बटे 12, उसने तीन दिन काम किया, तो उसका तीन दिन का काम, तीन बटे 12, यानि एक बटे 4, एक बटे 4 काम समापत हो गया, आप काम बचा है, शेश इतना, कह रहा है, A का तीन दिन का काम, पलस, स का 3 दिन का काम 3 गटे x,y का 3 दिन का काम 3 गटे y, बराबर 3 गटे 4 काम पूरा हो गया, 3 x कितना है 12,y का मान निकालना है, और मैंने उसे सॉल्व करकर आंसे निकाला, 6 आ रहा है, ठीके, चलिए, किसी कक्षा में 30 विध्यार्तियों की ओसत 15 तो 30 की कुल कितनी हो जाएगी, है कि हमारा फर्मुला क्या होता है हमारा फर्मुला होता है इसने पंद्रा पता निए और तो कुल कितने आ गई 30 का कुल कितने आ गई 30 की कुल आई यू आगे साड़े 400 जदी अध्यापक भी शामिल कर लिए जाए तो उसत एक साल बढ़ जाती अब बंदे हो गए 31 पहले आवरेज थी पंदरा वैवरेज होगी सोला तो 31 की अब कुल कितने आ गई 31 गुना सोला गीज सोला ती अर्तालिस और उननचा 496 एकत्तिस की कुल माइनस तीस की कुल तो बचेगी कितनी एक की कुल एक कौन है एक यही तो है गुरु जी टीचर ठीक है अध्यापक तो घटा दीजे चार सो छेआण में माइनस चार सो पचास इस इकल टू कितनी बची 46 साल गें गुरु ठीक है यह हो गया 46 आप देख सकते हैं नेक्स्ट कुश्चन पर चल रहा हूं एक महिला ने एक आदमी को और इशारा करते वह यह देखो यह खड़ी महिला यह इस आदमी के और इशारा कर रहे है कि इस आदमी के भाई के पिता इसके दादा जी के पूतर है ठीक है तो यह दादा जी हो गए दादा जी के क्या हुए पूतर यह हो गए ठीक है जी और कह रहा है कि उसके पिता मेरे दादा जी के तो लड़की यही पे आगी यही पे आगी लड़की ठीक है लड़की के दादा जी इसके पिता के पूतर त इसके बहन ही नहीं हुए तब इसके भी दादा लगे और इस आदमी के भी दादा कि इसके भाई के पिता है तो बहन हो गई नेक्स्ट कुश्चन पर चल रहा हूं एक वस्तूगी कीमत साथ परसेंट बढ़ गई वह भोकता को उसके में कितने की खवत कम कर देनी चाहिए उसके खर्चे पर कोई फरक ना पड़े देखे बहुत अच्छा कोशन होता है ठीक है इसके ने एक शौट कट त्रीक है कहें तो कितनी क्या करने प्रतीशत में मुझे कमी करनी है प्रतीशत में कमी करनी है तो जितनी व्रिद्यवीती उसे माल्या मैंने आर परसेंट की तो गुना सो बटे सो पलस आर तो साट परसेंट की व्रिद्यवीती गुना सो बटे सो पलस साथ बराबर सो गुना साथ गुना सो बच्छे कितने बारा सत्य एक सो बारा बच्छे कितने आठ बच्छे पंजे अस्ती तो साड़े सेंटीस परसेंट आजाएगा आप ता अनसर ठीक है यह आजाएगा ठीक है नेक्स कोश्चन पर चलते हैं अधि पर 25 क्वार आप रवा और दूसरे पर उसे ना तो लाब होगा न खानी हुए तो इसका ऊपसेंट कंजे चलते हैं एक उसने एक सुपे खरी और इस पर साथ परसेंट लाब हुआ तो एक्सका 7% कितना होगा यह हुए सका और दूसरी जब 1x की खरीदी तो दूसरे 650-x की खरीदी इसपर मैंने इखा हानी हुई, तो इसपर कितनी हानी हुई,6% की हानी न लाँप न रावज तो I. qui na लाप होज़ ना रानी धू इसका मझेले दूनों बराबर है 10 रुपे का लाब हुआ 10 रुपे की हानी भी तो दुनों बराबर है कोई मतलब नहीं तो यहां से क्या आगा 7x अपॉन 100 बराबर इसे गुना केजिए चेचिंग 3649-6x अपॉन 100 यह इससे कड़ गया यह इससे कड़ गया तो क्या आया 7x बराबर 3900-6x यह इदर जाके जुड़ गया तो 13x बराबर 4900 यह इससे कड़ गया 1349 तो x बराबर आगया 300 तो 300 रुपे तो इसका आगया तो बचा हुआ कितने का होगा 300 भी तो 300 रुपे पर 7% का लाब हुआ और दूसरी 300 रुपे में बेची है जी तो यह होगा 300,500 तो यह आँसर होगया नेक्स्ट देखे यह आपका उत्राखन का 2012 का आरू का पेपर पूरा हो गया नेक्स्ट के लास में 2016 का पूरा करतेंगे ठीक है इतना चोड़ता हो में आप अराम से करिए अच्छे कोश्टन से आपको समाझा जाएंगे ध्यान रखिये का अराम से थेंक्यू